नमस्कार, आप देख रहे हैं फर्स्ट बिहार, मैं हूं आपके साथ शैलेंद्र कुमार। हमारे साथ बातचीत करने के लिए राजद के प्रवक्ता Mrityunjay Tiwari. मृत्युंजय जी से जानेंगे कि Anand Mohan की रिहाई हो चुकी है, सीएम के द्वारा दोहरी खुशी दी गई है। कल बेटे की सगाई हुई है, कल ही उनको रिहाई किया गया संशोधन करके कानून में।
देखिए, जो कानून में बदलाव किया गया, कोई भी कानून में बदलाव अगर सरकार करती है तो किसी व्यक्ति विशेष के लाभ के लिए नहीं करती है। कई लोगों को इसका लाभ मिला, उनमें एक आदरणीय Anand Mohan जी भी हैं। तो आदरणीय Anand Mohan जी की रिहाई का रास्ता साफ हुआ, वो अब रिहा होंगे, ये हम लोगों के लिए, उनको उनके चाहने वालों के लिए इससे और खुशी की बात और क्या होगी। लेकिन जो लोग सवाल खड़े कर रहे हैं उनको ये जानकारी होना चाहिए कि आदरणीय Anand Mohan जी ने पूरी सज़ा काट ली है, उनकी सज़ा पूरी हो गई है और उन्होंने सज़ा काटते हुए जेल में रहते हुए जो आचरण किया एक सभ्य नागरिक वाला, और उन्होंने पुस्तकें लिखी, उन्होंने एक आदर्श प्रस्तुत किया, सारे नियम कानून कायदे का पालन किया। अब उनकी रिहाई हो रही है कि इस कानून के बदलाव से उनको लाभ हो रहा है, तो ये खुशी की लहर है। एक और उनके पुत्र जो हम लोगों के पार्टी के RJD के माननीय विधायक हैं श्री चेतन आनंद जी, उनकी सगाई भी थी कल, और दूसरी ओर उनके पिता आदरणीय Anand Mohan जी की रिहाई, तो ये तो कल खुशी का दिन था। लेकिन जो लोग सवाल खड़े कर रहे हैं, इधर उधर की बातें कर रहे हैं, उनको ये अच्छी तरह से जान लेना चाहिए कि आदरणीय Anand Mohan जी एक चर्चित चेहरे रहे हैं बिहार की राजनीति के, और उनके चाहने वालों की संख्या बहुत ज़्यादा है, और वो अगर आज रिहा हो रहे हैं तो इससे अच्छी बात और कुछ नहीं हो सकती। इस नियम कानून के बदलाव से उनको भी इसका लाभ मिला है।
माया, Mayawati का कहना सर कि nitishkumar दलित विरोधी है।
अरे उनको क्या पता है, जितने लोग लोगों को इस कानून में बदलाव से लाभ हो रहा है उसमें सारे लोग हैं, सब धर्म के लोग हैं, सभी जात के लोग हैं।
सत्ताईस लोग।
यहाँ जाति धर्म देख करके बिहार की नीतीश तेजस्वी की सरकार कोई काम नहीं करती है। आदरणीय Mayawati जी से कोई गलतफहमी में ट्वीट करवा दिया है, लेकिन उनको हकीकत नहीं पता है। और वैसे भी तो वो उत्तर प्रदेश में जो भाजपा के खिलाफ शक्तियां हैं उसको कमज़ोर करने में ही पिछले चुनाव में लगी हुई थी।
बीजेपी के कुछ नेताओं का कहना कि गलत हुआ, कुछ नेताओं का कहना कि रिहाई होना ठीक है।
बीजेपी कंफ्यूज है। बीजेपी बताए कि एक और बीजेपी के IT cell के जो हैं अमित मालवीय जी सवाल खड़े कर रहे हैं, बिहार के नेता कुछ और कर रहे हैं, तो ये लोग आखिर क्या चाहते हैं? उन लोगों को पहले क्लियर कर लेना चाहिए कि दिल्ली वाले नेता क्या कह रहे हैं, पटना वाले क्या कह रहे हैं। दोनों के विरोधाभास है बातों में। तो भारतीय जनता पार्टी किस तरह से कंफ्यूज है ये दिख रहा है। यहाँ नीतीश तेजस्वी की सरकार है, सारे चीज़ों को लेकर के कानून अपना काम करता है। यहाँ किसी को भी जाति धर्म देख करके नहीं कार्रवाई की जाती है, ना किसी को फंसाया जाता, ना किसी को बचाया जाता, कानून अपना काम करता।
ये लो मुंह मीठा करो। आज मैंने अपना जॉब छोड़ दिया। अब हम पूर्णिया वापस जाएंगे।
जॉब छोड़ दिया है? मतलब ये घर कैसे चलेगा? हम करेंगे क्या? और माँ बाबूजी क्या बोलेंगे?
इसलिए मैं एक और मिठाई का डब्बा लाया। अपने business के लिए लोन अप्रूव हो गया।
अरे लोन अप्रूव हो गया वो तो ठीक है, लेकिन पूर्णिया में हम रहेंगे कहाँ? अपना घर भी तो नहीं है वहाँ।
इसलिए तो एक और मिठाई का डब्बा अलग से लाया हूं। हमने पूर्णिया में घर ले लिया है, पूर्णिया के ई होम्स पैनोरमा में।
पूर्णिया में पैनोरमा ग्रुप लेकर आए हैं ई होम्स पैनोरमा, बड़ा घर, आलीशान जिंदगी और अत्याधुनिक सुविधाओं के संग।
अरे अरे, अब क्यों मुंह मीठा करवा रही हो?
क्योंकि हम घर वापसी जो कर रहे हैं।
घर वापसी की खुशी पूर्णिया में ई होम्स पैनोरमा के संग। E Homes Panorama, luxurious lifestyle redefined.